Hey guys, welcome to my channel. आज हम लोग baseer और nikita bhamidipati के ब्रेकअप के बारे में बात करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मैंने अपने प्रीवियस कुछ वीडियोस पर ऑलरेडी आप लोगों को पहले शेयर किया हुआ था baseer और nikita bhamidipati के रिलेशनशिप के बारे में। तो हुआ ये था कि कुछ महीने पहले baseer और निकिता कई सारे पार्टीज और इवेंट्स वगैरह में एक साथ नजर आते थे। उसके बाद दोनों सोशल मीडिया पर भी काफी एक्टिव हो गए थे। दोनों एक साथ अपने फोटोज को स्टोरीज और पोस्ट करने लग गए थे, जिससे पता चल रहा था कि दोनों में कुछ तो पक रहा है। And it was quite surprising क्योंकि दोनों अपने एक्सेस के साथ कभी भी इतना ज्यादा पब्लिकली ओपन नहीं थे। But this time it was something different. ऐसा लग रहा था कि दोनों काफी ज्यादा सीरियस हैं। दोनों एक दूसरे को काफी लवी डवी वाला कमेंट्स भी डालते रहते थे। फिर एक इवेंट के दौरान baseer और निकिता ने अपने रिलेशनशिप को एक्सेप्ट किया था। काफी सालों बाद किसी एमटीवी कपल्स को इतना हाइप मिला हुआ था और लोग इन दोनों की जोड़ी को काफी पसंद भी करते थे। बट अभी तक दोनों के रिलेशनशिप को एक साल भी नहीं हुआ और ब्रेकअप का र्यूमर्स उठने लग गया है। हुआ ये है कि चार पाँच दिन पहले ही baseer और निकिता ने एक दूसरे को इंस्टाग्राम पर अनफॉलो कर दिया। दोनों ने एक दूसरे के जो भी प्रीवियस पोस्ट वगैरह थे वो सब कुछ डिलीट कर दिया या फिर हाइड किया होगा, I don't know, क्योंकि इंस्टाग्राम पर आर्चिव ऑप्शन भी होता है। अभी आपको दोनों के बस एक ही पोस्ट देखने को मिलेंगे जिसमें baseer और निकिता के साथ केविन है। baseer ने तो इनफैक्ट जो जो भी कमेंट्स निकिता को किए थे वो तक भी डिलीट कर चुके हैं। दो दिन पहले भी जब निकिता का बर्थडे था, baseer ने निकिता के लिए कोई भी स्टोरी नहीं डाला। निकिता के बर्थडे पर भी baseer नहीं दिखे थे, जिस वजह से काफी लोगों ने निकिता के बर्थडे पोस्ट पर सवाल पूछने शुरू कर दिए थे। यहाँ आप लोग comment सेक्शन में भी देख सकते हो, काफी लोगों ने क्वेश्चन किया हुआ है, वेयर is baseer, दोनों ने एक दूसरे को अनफॉलो क्यों कर दिया, दोनों ने क्यों ब्रेकअप किया वगैरह वगैरह। बस निकिता ही नहीं, baseer के पोस्ट पर भी यही कमेंट्स हैं। सबका यही सवाल है कि आखिर baseer ने निकिता को विश क्यों नहीं किया। निकिता के एक पोस्ट पर आप लोग देख सकते हो, baseer ने निकिता को comment किया है, carry me in your bag please. यह comment फिलहाल आपको देखने नहीं मिलेंगे क्योंकि baseer ऑलरेडी रिसेंटली डिलीट कर चुके हैं। ब्रेकअप के बाद निकिता ने भी दो कोट को रिपोस्ट किए हुए थे। एक में ये लिखा था, distance is my new answer to disrespect, I no longer react, I no longer argue, I no longer dive into drama, I simply remove my presence. और एक कोट में ये लिखा था, I love the girl in my head, she is actually crazy. और एक स्टोरी भी निकिता ने आज डाला, when you gotta clean his eyes cause he can't see how blessed he is to have you. तो इन सब चीजों से साफ पता चल रहा है दोनों का ब्रेकअप हुआ है। बट कल तक दोनों ने एक दूसरे को अनफॉलो तो किया हुआ था, पर आज सडनली मैंने जब चेक किया तो दोनों ने एक दूसरे को फॉलो बैक कर लिया है, जिससे यह पता चल रहा है कि अगर दोनों में ब्रेकअप हुआ भी हो तो फिलहाल शायद दोनों का पैचअप हो चुका है। मैं भी ये सब जो बस रिलेशनशिप में छोटी मोटी लड़ाई होती है और टेम्पररी ब्रेकअप वगैरह होता है वही हुआ होगा। पर आगे मुझे इनके ब्रेकअप के रिलेटेड कोई भी न्यूज मिलती है तो मैं आप लोगों को जरूर शेयर करूंगी। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना। Thank you.